मिट्ठू मिट्ठू तोता डाली ऊपर सोता, हरी मिर्ची खाता।
नहीं नहीं, हरी मिर्ची तीखी लगती है बुढ़िया।
अरे बदमाश, ऐसे कौन बात करता है?
मैं करता हूँ।
ऐसी बात नहीं करते, अच्छे से बात करते हैं।
ठीक है, पर मैं तुमसे बात नहीं करूँगा।
क्यों?
तुमने कहा ना अच्छे से बात करते हैं, लेकिन तुम तो बात बुरी हो बुढ़िया।
अरे मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है रे मिट्ठू?
कल ही पड़ोसी की छत पे सूख रही डाल ले आई थी तुम। सावन का महीना पवन करे शोर, डाल उठा के ले आई बुढ़िया कैसी चोर।
अरे अरे मिट्ठू चक्रवर्ती, इतने ज़ोर से मत बोल, सब सुन लेंगे।
मेरी एक शर्त है,
अबे तोते कहीं के, चल बोल।
एक तो मुझे देख के कोई सीटी नहीं मारेगा, मुझे पसंद नहीं है। दूसरा मैं घर में रहूँगा, पिंजरे में नहीं।
हाँ चल मान लूँगी, पर कहीं उड़ मत जाना।
पागल हूँ क्या? यहाँ पोपट को फोकट में खाना मिलता है। तुम मेरी शर्त मानती हो। अरे जंगल में दंगल करने क्यों जाऊँगा जब इधर ही मंगल हो रहा हूँ तो।
<laughs> तू तो बहुत चतुर है रे।
<laughs> हाँ हाँ, सीखो कुछ मुझसे।
अरे ज़्यादा चोंच मत चला, ले पिंजरे से बाहर आ जा। और ज़ोर से मत बोलना चोरी के बारे में, बाबूजी सुन लेंगे तो लड़ाई हो जाएगी घर में। तू चाहता है कि घर में लड़ाई हो?
हाँ चाहता हूँ चाहता हूँ चाहता हूँ। लड़ो लड़ो लड़ो, बहुत मजा आएगा। लड़ते हुए लोग बेवकूफ लोग मुझे अच्छे लगते हैं।
अरे राम राम राम, कैसा मिट्ठू है रे तू?
बुढ़िया बुढ़िया रोटी चोरी करती खोटी, राम राम करती पर उल्टे काम करती।
ए मिट्ठू, अंदर कर दूँगी। बाहर निकल के ज़ुबान फड़फड़ाएगा तो पिंजरे में पंख फड़फड़ाने पड़ेंगे, समझे?
माफी चाहता हूँ बुढ़िया, माफ कर दो।
और ये बुढ़िया बुढ़िया मत बोला कर मुझे।
हाँ हाँ शीला बहुत जवान है ना तू। कल ही तो घुटने में दर्द था। वैसे एक बात बता, जब तेरा सर दर्द होता है तो तू बाम घुटने में लगाती है क्या?
क्यों मुए, ऐसा क्यों पूछ रहा है?
क्योंकि तेरा सर तेरे घुटने में है ना बुढ़िया। <laughs>
तभी वहां बाबूजी आ जाते हैं। अरे क्यों रे मिट्ठू चक्रवर्ती, तू पिंजरे के बाहर?
जमानत हो गई मेरी।
अरे वाह अरे वाह, चल अच्छा है, बाहर ही रहना पर उड़ना मत।
अरे फिक्र नॉट, तुम जैसे धर्मात्मा आदमी को छोड़ के कहीं नहीं जाऊँगा।
अरे चापलूसी मत कर, भजन कर।
नहीं नहीं नहीं, पहले भोजन करूँगा।
मिट्ठू खाने लगता है। सतीश को देखने लड़की वाले आ रहे हैं परसों। अरे इतनी जल्दी? मुझे बहुत सारे काम करने पड़ेंगे। ऐसा क्या करना है? अरे दहेज की लिस्ट भी तो बनानी है। कार लूँगी, दस लाख नगद लूँगी, जेवर, LCD, TV, double door fridge, सोफे, फर्नीचर। अरे तुमको पता है ना दहेज लेना पाप है। एक बार पाप करके अगर ज़िंदगी भर का ऐशो आराम मिले तो ऐसे पाप अच्छे ही होते हैं जी। मुझे तो शर्म आती है तुम्हें अपनी पत्नी कहते हुए। अरे ठीक है ना, तो पत्नी की जगह वाइफ बोल दिया करो। अरे मैं तुमको अपनी धर्म पत्नी मानता था।
पर तुम तो बेशरम पत्नी निकली।
अरे मिट्टू चुप हो जा, मेरे सामने से चली जाओ। अरे आपके पीछे खड़ी हो जाऊँगी तो बोलेंगे कि पीठ पीछे बातें करती है।
वाह बढ़िया, वाह बढ़िया जोक, ठोको ताली।
मिट्टू चुप। देखिए जी, मैं तो दहेज भी लूँगी और बहू से काम भी करवाऊँगी। रोक सकूँ तो रोक लो। रोकना ही नहीं चाहता, चली जाओ यहाँ से।
वाह वाह बुड्ढे, बढ़िया जोक, लेकिन उतना मजा नहीं आया। एक और सुनाओ।
मिट्टू चुप हो जाओ। माँ वहाँ से चली जाती है। शाम को घर वाले महाभारत देख रहे हैं। मिट्टू, ये धर्मराज युधिष्ठिर हैं, झूठ नहीं बोलते थे, हमेशा सच बोलते थे। तू भी ना हमेशा सच बोला कर।
सच बोलने से क्या होगा?
अरे पुण्य मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा।
अरे तुमसे क्या मिलेगा? अभी की बात करना बुड्ढे।
तू है तो तोता, लेकिन शायद तुझे किसी लोमड़ी ने पाला है।
छी छी यार, अपनी पत्नी को लोमड़ी बोल रहे हो?
अरे मैं तब की बात कर रहा हूँ जब तू जंगल में रहता था।
नहीं नहीं, उसी को बोल रहे थे। रुको अभी लड़ाई करवाता हूँ, अभी करवाता हूँ।
अरे ओ तोते, अच्छा ये ले, ये टॉफी ले ले और अच्छी और सच्ची बात किया कर, रोज टॉफी मिलेगी, ठीक है?
पक्का?
हाँ हाँ पक्का। दो दिन बाद घर पे सतीश को देखने लड़की वाले आते हैं।
हाँ जी, कितने लोग हैं घर में?
<laughs> मैं, सतीश और सतीश के बाबूजी।
हाँ हाँ बढ़िया, कर दे पराया मुझे, मैं भी तो इस घर का हूँ ना।
अरे हाँ हाँ, ये है मिट्ठू चक्रवर्ती। अरे वाह, कितना प्यारा parrot है।
ये parrot क्या होता है?
<laughs> मिट्ठू को इंग्लिश में parrot कहते हैं।
ये सतीश तो मुझे इंग्लिश में इडियट ही कहता है। सतीश को इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश नहीं आती। देख बुढ़िया, तेरा पैसा डुबा रहा है तेरा बेटा।
<laughs> मिट्ठू, हम बात कर ले या तू ही करेगा? अरे चुप भी रहना थोड़ी देर। हमें तो लड़की पसंद है जी, सतीश को भी पसंद है।
लड़की से भी पूछ लो एक बार, उसको तुम पसंद हो या नहीं?
अरे चुप कर मुए, वरना दूँगी एक।
क्या?
अब टॉफी टॉफी दूँगी। <laughs> ये खा और चुप रह।
सच की आवाज़ दबाने के लिए रिश्वत दी जा रही है। तुम्हें क्या लगता है एक टॉफी से तुम मुझे खरीद लोगी? दो टॉफी लूँगा।
बहन जी, आपकी कोई मांग हो तो। अरे माँ जी, मांग तो लड़की की रहती है है ना, जो लड़का भरता है। अरे सतीश बेटा, तू रहने दे। <laughs> नहीं नहीं नहीं, मांग तो नहीं है, पर पर क्या बहन जी? पर पर क्या? पर पर क्या बोलिए ना?
पर दहेज लूँगी, दहेज लूँगी।
अरे चुप मिट्ठू, वरना आज ही जंगल में छोड़ आऊँगा।
अरे कल तो युधिष्ठिर बनने का, सच बोलने का बोल रही थी। आपकी टॉफी खाई है, झूठ नहीं बोलूँगा।
अरे बेटा मिट्ठू,
देखिए देखिए, बुढ़िया को कार चाहिए, क्योंकि सतीश की हैसियत नहीं है खरीदने की। बुढ़िया को डबल डोर फ्रिज चाहिए, दस लाख रुपया भी चाहिए, क्योंकि जैसे बेबी को बेस पसंद है वैसे ही बुढ़िया को कैश पसंद है, फ्री फुकट का ऐश पसंद है।
मिट्ठू अब तो तेरी खैर नहीं है।
बुढ़िया तेरे हाथ नहीं पहुंचेंगे, ज्यादा नाटक किए तो छत पे से जो चोरी की थी वो भी बता दूँगा।
चोरी?
हाँ हाँ, पड़ोसियों की दाल चुरा लेती है और पकाते वक्त शिकायत भी करती है कि कैसी सस्ती दाल खाते हैं पड़ोसी। और पता है अब तक इस घर में काम वाली बाई क्यों नहीं आई?
क्यों नहीं आई?
क्योंकि तुम्हारा इंतजार था।
मिट्ठू की बात सुन के लड़की वाले वहाँ से चले जाते हैं। अरे क्या बिगाड़ा था रे हमने तेरा, एक तो तुझे पाला, खाना खिलाया, तेरी हर शर्त मानी, फिर भी तूने हमारा काम बिगाड़ा।
सच बोलना चाहिए बुढ़िया, बाबूजी ने कहा था।
अरे ठीक ही तो है, लड़की को झूठ बोल के इस घर में ले आते तो पाप ही लगता ना। शाबाश मिठू, चाहे खुद का नुकसान हो रहा हो पर हमेशा सच बोलना चाहिए।
अरे चल चल बुड्ढे, अपने बाप को मत सिखा।
तुझे सच बोलना तो सिखा दिया, अब तेरी बदतमीजी भी छुड़वानी पड़ेगी मुझे।
चलो मैंने सच बोला, अब तुम अपना वादा भी निभाओ। टॉफी कहाँ है मेरी?
बाबूजी मिट्ठू को टॉफी देते हैं। टॉफी खाते हुए मिट्ठू बोलता है,
मिट्टू मिट्टू तोता मीठी टॉफी खाता, किसी से नहीं डरता, सच्ची बात करता।